Hello and welcome again to Vision Plus Academy. Dear aspirants, आज के लेक्चर में हम यहाँ पर स्टडी करेंगे differences between Nagara style of temple architecture that is found in northern India और जो साउदर्न टेम्पल आर्किटेक्चर होता है जिसको हम बोलते हैं DRAVIDIAN STYLE, इनके बीच में डिफरेंसेस क्या है वो हम आज यहाँ पर डिटेल में स्टडी करेंगे। ठीक है, देखिए अगर आप किसी भी हिंदू टेम्पल में जाओगे there are four important parts. ठीक है, एक पार्ट जो होता है टावर लाइक स्ट्रक्चर, इसको हम बोलते हैं शिखर in the northern India, and same tower को हम बोलते हैं विमान इन द साउथ इंडिया। ठीक है, जो नेक्स्ट एलिमेंट होता है, नेक्स्ट पार्ट होता है टेम्पल का, that is tower के नीचे एक क्यूबिकल रूम होता है। इस क्यूबिकल रूम का हम बोलते हैं गर्भगृह। ठीक है, और ये जो गर्भगृह होता है इसमें मेन भगवान, मेन डाइटी रखी जाती है। ठीक है, और जो गर्भगृह होता है इसके सामने एक रूम को अटैच किया जाता है जिसको हम बोलते हैं मंडप। ठीक है, मंडप is actually prayer hall because लोग मंडप में बैठकर मेन डाइटी की पूजा करते हैं। ठीक है ना, और जो फोर्थ पार्ट होता है टेम्पल का that is called वाहन। ठीक है, जो गर्भगृह होता है इसके ऊपर एक vehicle like structure, mound like structure बनाया जाता है, फिर उसके ऊपर टावर कंस्ट्रक्ट किया जाता है। ये जो माउंट लाइक स्ट्रक्चर या व्हीकल लाइक स्ट्रक्चर होता है इसी को हम बोलते हैं वाहन। ठीक है, ये मेन जो डाइटी होती है टेम्पल की उसके ऊपर बनाया जाता है। These are the four parts of temple. One tower जिसको हम शिखर बोलते हैं नॉर्थ इंडिया में और विमान बोलते हैं साउथ इंडिया में। नेक्स्ट पार्ट होता है गर्भगृह जिसमें मेन डाइटी रखी जाती है, और थर्ड एलिमेंट होता है मंडप जिसमें लोग बैठकर पूजा करते हैं, और फोर्थ पार्ट होता है vehicle like structure on the garbhagriha. These are the four parts. अगर आपको इस टॉपिक की PDF चाहिए आप ज्वाइन कर सकते हैं Telegram channel of Vision Plus Academy. ठीक है, now let us see differences. With the help of images एक विजुअल मेमोरी कंस्ट्रक्ट हो जाती है ब्रेन में, जिसकी वजह से जो थिंग्स होते हैं they are retain for longer time. पहले हम डिफरेंस को लोकेट करेंगे with the help of images, उसके बाद हम इनको थ्योरी में पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए जो नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स होते हैं उनके टावर को हम बोलते हैं शिखर। ठीक है, साउथ इंडियन टेम्पल्स का टावर को हम बोलते हैं विमान। This one difference. लेकिन जो शिखर होता है इसके वाल जो होते हैं they are curved inwards and tapers to a point at the top. लेकिन जो विमान होता है it is stepped pyramid shaped. ठीक है, इसके वाल जो होते हैं they are not curved inwards like shikhar.
ठीक है, देखिए जो most prominent most visible element होता है नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स का, इट इज टावर, जिसको हम शिखर बोलते हैं। लेकिन जो most prominent most visible element होता है साउथ इंडियन टेम्पल्स का, इसको हम गोपुराम बोलते हैं। देखिए गोपुराम क्या होती है? Main gateway of the temple. लेकिन अगर कोई दीवार है राउंड द टेम्पल, उसमें कोई गेटवे है या गेटवेज हैं, इनको हम बोलेंगे टोरना। ठीक है, नेक्स्ट देखिए जो नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स होते हैं इनके राउंड में दीवार नहीं होते हैं, वॉल्स नहीं होते हैं, बट जो साउथ इंडियन टेम्पल्स होते हैं इनके राउंड में दीवार्स होते हैं। ठीक है, नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स में यूजुअली स्टेप्स होते हैं leading to the temple, but south Indian temples में यूजुअली स्टेप्स नहीं होते हैं। ठीक है ना, और जो नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स होते हैं इनको रेज्ड स्टोन प्लेटफॉर्म पर बनाया जाता है, बट जो साउथ इंडियन टेम्पल्स होते हैं they are constructed at the ground. ठीक है, आप यहां पर देख रहे होंगे जो नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स होते हैं उनमें यूजुअली बहुत सारे टावर्स होते हैं जिनको आप शिखरास बोलते हो, लेकिन साउथ इंडियन टेम्पल्स में सिर्फ एक टावर होता है जिसको हम विमान बोलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर, जो प्रदक्षिण पाथ होती है या सरकम एम्बुलेटरी पाथ होती है नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स का, वो वो ओपन होती है। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर, अगर आप यहाँ पर देख रहे होंगे जो ये स्ट्रीट है राउंड द टेम्पल, इसी को हम बोलते हैं प्रदक्षिण पाथ, जिसमें लोग क्या करते हैं, रिवॉल्व करते हैं राउंड द टेम्पल पूजा करने के लिए। ठीक है ना, इसको हम बोलते हैं प्रदक्षिण पाथ। ये ओपन इसलिए है बिकॉज इसके साइड में कोई भी ग्रिल या कोई भी दीवार नहीं है, बट जो प्रदक्षिण पाथ और सरकम एम्बुलेटरी पाथ होती है साउथ इंडियन टेम्पल्स की, it is closed by either walls और बाय ग्रिल। फॉर एग्जाम्पल ये प्रदक्षिण पाथ है राउंड द टेम्पल एंड इसके साइड में यहाँ दीवार होता है या it is enclosed by grill. ठीक है, these are some basic differences between Nagara style of temples and Dravidian style of temples. ठीक है, I hope with the help of these images आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे थ्योरी पार्ट। टेम्पल आर्किटेक्चर जिसको डिजाइन किया जाता है नॉर्थ इंडिया में, उसको हम बोलते हैं Nagara style of temple architecture, it is found in North India. लेकिन जो साउथ इंडिया में टेम्पल आर्किटेक्चरल डिजाइन को कंस्ट्रक्ट किया जाता है उसको हम बोलते हैं DRAVIDIAN STYLE. ठीक है, आप लोगों ने ऊपर देखा जो नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स होते हैं वहां पर कोई भी इलाबरेट बाउंड्री वॉल्स नहीं होते हैं, लेकिन साउथ इंडियन टेम्पल्स में इलाबरेट बाउंड्री वॉल्स होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स का जो टावर होता है उसको हम शिखर बोलते हैं। It is curvilinear in shape, that means जो शिखर होता है इसके वाल जो होते हैं दे आर कर्व्ड इनवर्ड्स, इसको हम बोलते हैं कर्वीलिनियर टावर। लेकिन जो साउथ इंडियन टेम्पल्स में टावर होता है उसको हम बोलते हैं विमान। It is stepped pyramid shaped structure, ठीक है। इसके वाल जो होते हैं they are not curved inwards but they are stepped pyramid shaped, ठीक है। नेक्स्ट देखिए जो most prominent most visible element होता है नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स में वो शिखर होता है, बट मोस्ट प्रोमिनेंट एलिमेंट जो होता है साउथ इंडियन टेम्पल्स का उसको हम गोपुरम बोलते हैं, यानी मेन गेट ही होती है, ठीक है। जो नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स होते हैं उनके प्रेमाइज में कोई भी वाटर टैंक या वाटर रिजर्वर नहीं होता है, लेकिन जो साउथ इंडियन टेम्पल्स होती हैं उनके आंगन में, उनके प्रेमाइज में एक या एक से ज़्यादा वाटर रिजर्वर और वाटर टैंक्स होते हैं। This is another important feature, ठीक है। नेक्स्ट, नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स की जो प्रदक्षिण पाथ होती है या सरकम एम्बुलेटरी पाथ होती है दैट इज ओपन. इसका मतलब क्या है? टेम्पल के राउंड में जो प्रदक्षिण पाथ होती है जिसमें लोग घूमते हैं राउंड द टेम्पल पूजा करने के लिए, इसके साइड में ना दीवार होता है, neither it is enclosed by grill. लेकिन जो प्रदक्षिण पाथ होती है साउथ इंडियन टेम्पल्स में it is enclosed by either grill और बाय वॉल, ठीक है। नेक्स्ट देखिए जो नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स होते हैं उनको यूजुअली कंस्ट्रक्ट किया जाता है रेज्ड स्टोन प्लेटफॉर्म पर, ठीक है ना। और नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स में यूजुअली स्टेप्स होते हैं लीडिंग टू द टेम्पल. लेकिन जो साउथ इंडियन टेम्पल्स होते हैं they are constructed on the ground level, इसीलिए उनमें यूजुअली स्टेप्स नहीं होते हैं, ठीक है। जो पेडिस्टल होता है नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स का, यानी प्रदक्षिण पाथ और circumambulatory path, it is always higher than the ground level, because जो टेम्पल होता है इसको स्टोन प्लेटफॉर्म पर कंस्ट्रक्ट किया जाता है और जो प्रदक्षिण पाथ होती है इसको भी स्टोन प्लेटफॉर्म के ऊपर ही कंस्ट्रक्ट की जाती है, ठीक है ना। लेकिन जो साउथ इंडियन टेम्पल्स का पेडिस्टल होता है, प्रदक्षिण पाथ होती है, इसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है on the ground level. Okay, next most important feature, North Indian temples के जो डाइटीज होते हैं इनको रखा जाता है out sorry inside the temple, यानी कि गर्भगृह में। गर्भगृह एक क्यूबिकल रूम होता है, इसी रूम में जो डाइटीज होते हैं इनको रखा जाता है और लोग जो हैं वो मंडप में बैठकर मेन डाइटी की पूजा करते हैं। लेकिन जो साउथ इंडियन टेम्पल्स होते हैं वहाँ पर डाइटीज को आउटसाइड गर्भगृह रखा जाता है, ठीक है ना, और वहाँ पे यूजुअली मंडप सिस्टम नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट देखिए, जो क्राउनिंग एलिमेंट्स होते हैं शिखर पर, एक होता है हॉरिजॉन्टल सर्कुलर एलिमेंट, इसको हम आमलक बोलते हैं, और आमलक के ऊपर बेल शेप्ड स्ट्रक्चर होता है जिसको हम कैलाश बोलते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम विमान की बात करेंगे, इसके ऊपर भी एक ऑर्नामेंटल, एक डिजाइनिंग एलिमेंट को ऐड किया जाता है, दैट इज ऑक्टागोनल शेप्ड, ठीक है ना, उसको हम शिखर बोलते हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा, बताइए what is shikhar in the South Indian temples, it is crowning element. लेकिन अगर आपसे पूछा जाएगा what is shikhar in the North Indian temples, it is whole tower, ठीक है। अगर हम इमेज में देखेंगे what is amalak and what is Kailash, देखिए अगर हम इस इमेज को जूम करेंगे, ये जो नॉर्थ इंडियन टेम्पल है, यहां पर ये जो राउंड स्ट्रक्चर आपको यहां पर दिख रहा होगा, ये वाला स्ट्रक्चर, इसी को हम बोलते हैं आमलक। इसके ऊपर जो ये बेल शेप स्ट्रक्चर है इसको हम बोलते हैं कैलाश, ठीक है। लेकिन अगर हम विमान की बात करेंगे, इसके ऊपर भी जो एक क्राउनिंग एलिमेंट होता है, ये वाला element, it is octagonal shaped, यानी कि इसके आठ साइड्स होते हैं, ठीक है ना, एंड इट इज लाइक स्तूप, ठीक है ना, बट इसके आठ साइड्स हैं, इसको हम बोलते हैं शिखर। आई होप इतना आपको समझ में आ गया होगा किसको हम शिखर बोलते हैं साउथ इंडिया में और किसको हम शिखर बोलते हैं नॉर्थ इंडिया में, ठीक है। नेक्स्ट, अगर आप गर्भगृह में एंटर करोगे नॉर्थ इंडियन के टेम्पल्स में, आप एंटरिंग पॉइंट पे देखोगे on the walls river gods की images, particularly of the Yamuna and Ganga. लेकिन अगर आप एंटर करोगे गर्भगृह में साउथ इंडियन टेम्पल्स के, वहां पर आप देखोगे दीवार्स पर द्वारपाल्स यानी door keepers guarding the temple, ठीक है। मोस्ट कॉमन एलिमेंट जो NAGARA स्टाइल में है और ड्राविडियन टेम्पल्स में है, दैट इज पंचयातना स्टाइल, ठीक है ना। It is temple architectural design जिसमें पांच टेम्पल्स को बनाया जाता है। जो बड़ा टेम्पल होता है, मेन टेम्पल होता है, जिसमें मेन भगवान की इमेज रखी जाती है, इसको सेंटर में बनाया जाता है और अदर फोर सब श्राइन्स को बनाया जाता है on the corners of the main temple, ठीक है ना। इसीलिए हम इसको बोलते हैं पंचयातना डिजाइन। यह ऑलरेडी यूपीएससी ने पूछा हुआ है, ठीक है। It is found in both North Indian temples as well as South Indian temples, ठीक है। आई होप ये जो सेशन है आपको अच्छा लगा होगा। अगर लगा, like this session and also subscribe Vision Plus Academy for future lectures, ठीक है।